जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपको अपने YouTube channel A R G education channel पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग class eleventh का मैथमेटिक्स पढ़ने वाले हैं, जिसमें हम लोगों हम लोग मैथ का चैप्टर वन पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है समुच्चय, जिसे इंग्लिश में हम लोग set बोलते हैं। दोस्तों इस चैप्टर से रिलेटेड एक पहले से ही वीडियो अपलोड किया जा चुका है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा, वहां से जाकर के आप उस वीडियो को देख सकते हैं, अन्यथा आई बटन पे भी लिंक मिल जाएगा, वहां से भी आप उस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों उस वीडियो में हम लोगों ने इस चैप्टर के बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में बात किया था, तो अगर आपने वो नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, ठीक है। मोस्ट इंपोर्टेंट वो वीडियो हो जाएगा इस चैप्टर के लिए, ठीक है। तो आज हम लोग पढ़ेंगे लो इस चैप्टर का एक्सरसाइज वन दशमलव वन, ठीक है, उसको हम लोग पढ़ेंगे लो, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं, ठीक है। एक्सरसाइज वन पॉइंट वन हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। एक्सरसाइज वन पॉइंट वन का पहला क्वेश्चन अगर हम देखें, पहला क्वेश्चन हमसे क्या कर रहा है, ठीक है। पहले निम्नलिखित में कौन समुच्चय है, यानी कि हमें बताना है कि जो नीचे लिखा हुआ है, जितने भी प्रश्न नीचे दिए गए हैं उनमें कौन समुच्चय है ये हमें बताना है, और साथ ही साथ अपने उत्तर का औचित्य भी क्या करना है, देना है। तो पहला प्रश्न हमसे, पहला का पहला प्रश्न जो कह रहा है वो है कि जे अक्षर से प्रारंभ होने वाले वर्ष के सभी महीनों का संग्रह, किससे, ये ध्यान दीजिएगा, क्या कह रहा है, जे अक्षर से, किससे, जे अक्षर से, ठीक। क्या होने वाले, प्रारंभ होने वाले, क्या प्रारंभ होने वाले वर्ष के महीनों का संग्रह, ठीक है, वर्ष के सभी महीनों का, ठीक, सभी महीनों का संग्रह, ठीक। इसका संग्रह हमें बताना है कि जो जे अक्षर से प्रारंभ होने वाला जो वर्ष के जो सभी महीनों का संग्रह होगा वो समुच्चय होगा या नहीं होगा, यही हमें केवल बताना है, ठीक है, और औचित्य भी अपने उत्तर का देना है। तो क्या होगा, देखिए जे अक्षर से प्रारंभ होने वाले वर्ष के सभी महीनों का महीना अगर देखें जो जे अक्षर से प्रारंभ होते हैं तो वो आपका हो जाएगा जनवरी जो जे अक्षर से प्रारंभ होता है, जून जो जे अक्षर से प्रारंभ होता है, ठीक है, और जुलाई जो जे अक्षर से क्या होता है, प्रारंभ होता है। ये तीन ऐसे महीना है जो जे अक्षर से प्रारंभ होता है, यही तीन है, ठीक है। तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आंसर में क्या लिखेंगे ध्यान दीजिएगा, ठीक है, लिखेंगे जे अक्षर से प्रारंभ होने वाले वर्ष के महीनों का नाम जनवरी, जून और जुलाई है, अतः यह क्या है, समुच्चय है। अगर ऐसे लिखना चाहें देखिए कैसे लिखेंगे, जे अक्षर से, ठीक, प्रारंभ होने वाले वर्ष के महीनों का नाम क्या है? जनवरी, जून, जुलाई है। ठीक, अगर लिखना चाहें इसलिए समुच्चय के अंदर हम लोग लिख करके इसको दिखा देते हैं जनवरी, जून, जुलाई। ठीक, जुलाई। अतः ये क्या है? समुच्चय है। ऐसे हम लिख लेंगे, ये हमारा तैयार हो गया। अगर इसको नहीं लिखना चाहें, ये जो है अगर इसको नहीं लिखेंगे तभी भी चल जाएगा। ठीक है, समझ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। ठीक, सेकंड नंबर क्वेश्चन पहला का हम लोग देखते हैं। क्या कह रहा है, ध्यान दीजिएगा। कह रहा है कि भारत के दस सबसे अधिक प्रतिभाशाली लेखकों के नाम। ध्यान दीजिएगा, भारत के दस सबसे, ठीक, अधिक प्रतिभाशाली, ठीक, लेखकों के नाम का संग्रह या लेखकों का नाम। ठीक है, देखिए क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि भारत के दस सबसे अधिक प्रतिभाशाली लेखकों का जो संग्रह होगा वो समुच्चय होगा या नहीं, ये हमें बताना है। तो ध्यान से यहाँ पे समझिएगा, भारत के दस सबसे अधिक प्रतिभाशाली लेखक कि अब देखिए सबसे पहले हम देखते हैं लेखक। भारत में केवल दस ही लेखक हैं? नहीं। अब उसमें से भी हमें प्रतिभाशाली लेखक हमें देखना है, कितना? दस। कितना? दस। और वो भी किस किस कैसे प्रतिभाशाली, सबसे अधिक प्रतिभाशाली हमें देखना है। तो भारत में दस ही केवल लेखक नहीं है, और वो भी उनमें कौन कौन से सबसे अधिक प्रतिभाशाली है यह हम परिभाषित नहीं कर सकते, यह हम बता नहीं सकते हैं। अतः यह हमारा क्या हो जाएगा, समुच्चय नहीं है। अतः यह हमारा क्या है, समुच्चय नहीं है। ठीक है, तो क्या लिखेंगे आंसर में, ठीक, भारत के दस सबसे अधिक प्रतिभाशाली लेखकों के नाम को या लेखकों को, लेखकों को कर लीजिए, लेखकों को परिभाषित नहीं किया जा सकता है। ठीक, अतः यह समुच्चय नहीं है। ठीक, अगर आप पिछले वीडियो को नहीं देखेंगे तो देख लीजिएगा, क्योंकि ये आपको अगर पिछला वीडियो नहीं देखे होंगे तो ये आपको समझ में नहीं आ रहा है कि समुच्चय क्या होता है। उस वीडियो में हम लोगों ने एक्सप्लेन तरीके से बताया। ठीक है, अब चलिए थर्ड नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, थर्ड नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व के श्रेष्ठ ग्यारह बल्लेबाजों का संग्रह। क्या कह रहा है, विश्व के श्रेष्ठ, ध्यान दीजिएगा, विश्व के श्रेष्ठ ग्यारह बल्लेबाज, ठीक ना, ग्यारह बल्लेबाजों का संग्रह। क्या करें, विश्व के श्रेष्ठ ग्यारह बल्लेबाजों का संग्रह, ठीक है, यह समुच्चय होगा या नहीं होगा ये हमें बताना है, ठीक है। तो विश्व के श्रेष्ठ अगर ग्यारह बल्लेबाज देखें तो विश्व में केवल ग्यारह ही बल्लेबाज नहीं है, उस उस उससे से भी हमें क्या बताना है कि कौन कौन से श्रेष्ठ है, ठीक है, कौन महान है, सबसे अधिक कौन महान है। तो ये हम परिभाषित नहीं कर सकते। जब हम इसको परिभाषित नहीं कर सकते हैं तो ये हमारा समुच्चय नहीं है। समुच्चय क्या कहता है, तो किसी भी वस्तु के मतलब कि देखिए समुच्चय की परिभाषा क्या होती है, वस्तुओं के सुपरिभाषित समूह को हम लोग क्या कहते हैं, समुच्चय कहते हैं। तो जब यहाँ पे वस्तु दिया है कि वो विश्व के श्रेष्ठ, क्या करें, विश्व के श्रेष्ठ ग्यारह बल्लेबाजों का संग्रह, तो ये जो होगा हम इसको परिभाषित नहीं कर सकते हैं तो ये हमारा समुच्चय नहीं होगा समुच्चय की परिभाषा से। तो आंसर इसका हमारा क्या हो जाएगा, विश्व के श्रेष्ठ ग्यारह बल्लेबाजों का बल्लेबाजों को परिभाषित, यहां से लिख लीजिए, परिभाषित नहीं किया जा सकता है, अतः यह समुच्चय नहीं है। लिखने से ज्यादा टाइम वेस्ट होता है। तो ये ये हमारा क्या हो जाएगा, समुच्चय नहीं होगा। लिखेंगे विश्व के श्रेष्ठ ग्यारह बल्लेबाजों का बल्लेबाजों को परिभाषित नहीं किया जा सकता, अतः यह समुच्चय नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, ठीक है। Next question fourth number question क्या कह रहा है, देखिए कह रहे कि आपकी कक्षा के सभी बालकों का संग्रह, क्या कह रहा है, आपकी कक्षा के सभी बालकों का संग्रह, ठीक है, कक्षा के सभी बालकों का संग्रह। तो यहाँ पे हम डायरेक्ट आंसर लिखते हैं, आपकी कक्षा के सभी बालकों का संग्रह। तो हमारी कक्षा में, हमारे वर्ग में कितने छात्र बैठे हुए हैं और उनमें भी बालकों का हमें संग्रह बनाना है। किसका, बालकों का, ध्यान रखिएगा किसका हमें बनाना है, बालकों का। तो क्या जितने और बालकों का हमें क्या करना है, संग्रह बनाना है। तो आ, हमारी कक्षा में जाहिर सी बात है कोई ज्यादा बालक नहीं होंगे, उन्हीं के नाम को अगर हम लिख दें तो ये हमारा क्या हो जाएगा, समुच्चय हो जाएगा। जैसे हम यहाँ पे लिखते हैं तो लिखेंगे, ठीक है, सभी बालकों का संग्रह बनाना है और बताना है कि क्या यह समुच्चय है या नहीं है, ये हमें बताना है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, कक्षा के सभी बालकों का, ठीक, सभी बालकों का या कि सभी बालकों की क्या होगी, संख्या निश्चित है। हमारी कक्षा में सभी बालकों की जो संख्या होगी वो क्या होगी, निश्चित होगी। जाहिर सी बात है कि अगर बालक की संख्या होगी तो दस होगी, या इससे अधिक होगी तो बीस होगी, इससे अधिक होगी तो तीस होगी। तो हम इसको क्या परिभाषित नहीं कर सकते, हमें पता है तो, और वो भी तो हम परिभाषित कर सकते हैं। तो अतः यह हमारा क्या हो जाएगा, समुच्चय है, ठीक, अतः यह हमारा क्या हो जाएगा, समुच्चय है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, फाइव नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, सौ से कम सभी प्राकृतिक संख्याओं का संग्रह। क्या कर रहा है? सौ से कम सभी प्राकृतिक संख्याओं का संग्रह। किससे कम? सौ से कम। यहाँ पे हम लिखते हैं सौ से कम सभी प्राकृतिक संख्याओं का क्या संग्रह। ठीक है, सौ से कम सभी प्राकृतिक प्राकृतिक संख्याओं का संग्रह। और हमें बताना है कि क्या सौ से कम सभी प्राकृतिक प्राकृतिक संख्याओं का जो संग्रह होगा वो समुच्चय होगा कि नहीं होगा, ये हमें बताना है। तो सौ से कम सभी प्राकृतिक संख्या, प्राकृतिक संख्या प्राकृतिक संख्या किसे कहते हैं, ये कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ये आपका एच डब्ल्यू के रूप में हो जाएगा, कमेंट बॉक्स में आप बता दीजिएगा। प्राकृतिक संख्या क्या होता है ये आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो सौ से कम हमें सभी प्राकृतिक संख्याओं का संग्रह बताना है। तो सौ से कम, सौ से कम होगा निन्यानवे, यानी यहां से लेकर और आगे आएंगे तो वन टू थ्री इसको हम लिख सकते हैं। तो ये अगर हम इसे मझला कोष्ठ के अंदर लिख दें और इसे हम किसी कैपिटल लेटर अंग्रेजी वर्णमाला किसी कैपिटल अक्षर से सूचित कर दें तो ये हमारा क्या हो गया, समुच्चय हो गया। तो ऐसे ही दिख रहा है कि ये क्या है, समुच्चय है। तो लिखेंगे सौ से कम सभी प्राकृतिक संख्याओं को परिभाषित किया जा सकता है या किया जा किया जा सकता है। ठीक है, तो अतः यह हमारा क्या हो जाएगा, समुच्चय है। ठीक है, अतः यह क्या हो जाएगा, समुच्चय। लिखते हैं सौ से कम सभी प्राकृतिक संख्याओं को परिभाषित किया जा सकता है या परिभाष परि, परि, को परिभाषित ठीक किया जा सकता है, अतः यह क्या हो जाएगा, समुच्चय हो जाएगा। अगर दिखाना भी चाहे समुच्चय को तो वो भी अच्छा रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। छह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, लेखक प्रेमचंद द्वारा लिखित उपन्यासों का संग्रह। लेखक प्रेमचंद्र द्वारा लिखित उपन्यासों का संग्रह किसके द्वारा, तो प्रेमचंद्र द्वारा। ठीक, क्या उपन्यास, प्रेमचंद्र द्वारा लिखित उपन्यासों का संग्रह। ठीक है, तो प्रेमचंद्र ने अगर ऐसे क्वेश्चन पूछता कि लेखकों द्वारा लिखित उपन्यासों का संग्रह, ऐसे प्रश्न पूछता, तब हमारा ये समुच्चय नहीं हो, होगा, क्योंकि लेखक जो है वह बहुत सारे हो जाएंगे और उनके द्वारा लिखित उपन्यास और भी अधिक हो जाएगा। ठीक है, तो उस उस हिसाब से हम उनके लेखकों द्वारा लिखित उपन्यासों का समुच्चय अगर हम बनाना चाहें तो नहीं बना सकते हैं, ये हमारे लिए कठिन हो जाएगा, यानी हम उसे परिभाषित नहीं कर सकते हैं, अतः वो हमारा समुच्चय नहीं होता होगा होता। ठीक है, लेकिन हमसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि प्रेमचंद्र द्वारा लिखित उपन्यास का संग्रह, लेखक प्रेमचंद्र द्वारा लिखित उपन्यास का संग्रह, तो यहाँ पे हमें क्या कर दिया, लेखकों ना कह करके एक विशेष नाम दे जोड़ दिया है प्रेमचंद्र। तो इनके द्वारा लिखित उपन्यासों का संग्रह बनाना ज्यादा कठिन नहीं है, हम इनके द्वारा लिखित उपन्यास को परिभाषित कर सकते हैं, अतः यह हमारा समुच्चय हो जाएगा। जाहिर सी बात है कि प्रेमचंद्र ज्यादा से ज्यादा उपन्यास लिखे होंगे, सात से दस या इससे भी अधिक लिख सकते हैं, ठीक है। जाहिर सी बात है कि सौ से कम ही होंगे, ठीक, ज्यादा नहीं लिखेंगे क्योंकि एक ही नाम है और वो ये कितना लिख सकते हैं अपने जीवन काल में। तो सात से दस ये जाहिर सी बात है कि सात या दस इतना ही लिखे होंगे, ठीक है, ये मेनली होगा, ठीक है, सात से दस लिखे होंगे। तो ये सात से दस उपन्यास को क्या हम परिभाषित नहीं कर सकते हैं? कर सकते हैं, हम जो करके उनके नाम, उस जो उपन्यास है उनके नाम को लिख सकते हैं। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, समुच्चय हो जाएगा। तो यहाँ पे आंसर क्या लिखेंगे, लेखक प्रेमचंद द्वारा लिखित उपन्यासों को परिभाषित किया जा सकता है। लेखक प्रेमचंद द्वारा लिखित उपन्यासों को क्या कर सकते हैं, परिभाषित किया जा सकता है। तो जब हम परिभाषित कर सकते हैं तो ये हमारा क्या हो जाएगा, समुच्चय हो जाएगा, ठीक, क्या हो जाएगा, समुच्चय हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, लोग सेवन नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, ध्यान दीजिएगा। सभी समपूर्णांकों का संग्रह, ये इजी है, आप इसका एच डब्ल्यू में बनाइएगा। सभी पूर्णांकों का, समपूर्णांकों का संग्रह, ठीक, समपूर्णांकों का संग्रह बताना है कि ये समुच्चय है या नहीं। इसे हम आपको देते हैं एच डब्ल्यू में, इसे आप कमेंट करके बताइएगा कि ये समुच्चय होगा या नहीं होगा। इसे आप हमें कमेंट करके बताइएगा कि ये समुच्चय होगा या नहीं होगा। अगर होगा तो लिखेंगे समपूर्णांकों के संग्रह को परिभा समपूर्णांकों को परिभाषित किया जा सकता है, अतः यह समुच्चय है। अगर नहीं होगा तो लिखेंगे कि समपूर्णांकों पूर्णांकों को परिभाषित नहीं किया जा सकता है, अतः यह संग्रह अतः यह समुच्चय नहीं है, ठीक है। तो ये आप आंसर आंसर में बताइएगा। सेवन के बाद हम लोग एट नंबर क्वेश्चन देखें तो एट नंबर क्वेश्चन कह रहे हैं इस अध्याय में आने वाले प्रश्नों का संग्रह, ये भी आप एच डब्ल्यू में बताइए। इस अध्याय में आने वाले प्रश्नों का संग्रह, ठीक है, प्रश्नों का संग्रह जो सही बताएगा उनके कमेंट को हम लोग क्या हम क्या कर देंगे, पिन कर देंगे। इस अध्याय में आने वाले प्रश्नों का संग्रह आपको बताना है कि ये समुच्चय होगा कि नहीं होगा। ये आप कमेंट करके ये भी बताइएगा कि इस अध्याय में आने वाले प्रश्नों की जो भी सम, सम, प्रश्नों का संग्रह अगर हम बनाते हैं तो क्या वो समुच्चय होगा या नहीं होगा, ये आपको कमेंट करके बताना है। तो हम यहाँ पे समझ लीजिए, थोड़ा सा हाईलाइट कर देते हैं। इस अध्याय में कितने प्रश्न आए हैं, क्या ये हमारे लिए जानना कठिन हो जाएगा? नहीं, हम उससे पता कर सकते हैं। तो ये जाहिर सी बात है समुच्चय है, ठीक है, इसको तो हमने ये भी बता दिया। देख लीजिए नौ नंबर क्वेश्चन, जो कि पहला क्वेश्चन का अंतिम क्वेश्चन ये होगा, ठीक है।
क्या कह रहा है क्वेश्चन समझिएगा। करके विश्व के सबसे अधिक खतरनाक जानवरों का संग्रह। क्या पूछ रहा है? विश्व के, विश्व में जा चुका है, ठीक है, तो विश्व के सबसे अधिक, ठीक ना, अब ये सबसे भी शब्द जुड़ चुका है, अधिक जानवर, खतरनाक जानवरों का संग्रह। देखिए ये समुच्चय होगा या नहीं होगा ये हमें बताना है। क्वेश्चन पे आइए, क्वेश्चन समझते हैं। कह रहे कि विश्व के सबसे अधिक खतरनाक जानवर कहाँ चला जा चुका है? विश्व में। तो विश्व में कितने खतरनाक जानवर हैं, क्या इसको हम लोग परिभाषित कर सकते हैं, और वो भी सबसे अधिक खतरनाक। तो विश्व विश्व में बहुत सारे जानवर हैं और वो भी सबसे अधिक खतरनाक हमें पता करना है। तो वो भी बहुत से ऐसे जानवर हैं विश्व में जो सबसे अधिक खतरनाक है। जैसे कुछ ऐसे जानवर है जो कम खतरनाक है, उससे और अधिक थोड़ा एक और खतरनाक है, और उससे भी एक कोई दूसरा होगा जो उससे भी खतरनाक होगा। तो हम इसे परिभाषित नहीं कर सकते हैं कि कौन सबसे अधिक खतरनाक जानवर है। तो अतः यह हमारा क्या हो जाएगा, समुच्चय नहीं है, ठीक है। तो विश्व के सबसे अधिक खतरनाक जानवरों को क्या कर सकते हैं, परिभाषित नहीं किया जा सकता है, ठीक, परिभाषित नहीं किया जा सकता है। जब परिभाषित नहीं कर सकते हैं तो अतः यह क्या है, समुच्चय हो जाएगा। सॉरी, परिभाषित नहीं कर सकते हैं तो समुच्चय नहीं है, और जब परिभाषित कर सकते हैं तो समुच्चय होता। तो परिभाषित नहीं कर सकते हैं तो यह हमारा समुच्चय नहीं होगा। अब हम लोग देखते हैं second number question, exercise one दशमलव वन का वन पॉइंट वन का। सेकेंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से समझिएगा। करे कि मान लीजिए कोई आपको एक समुच्चय दिया है, कह रहा है क्या, मान लीजिए, यहाँ पे लिख देते हैं मान लीजिए, और उसके बाद आपको एक क्या दिया है, समुच्चय दिया है। क्या दिया है, A is equal to मझले कोष्ठ के अंदर one two three comma four comma five comma six ये दिया है, ठीक। अब आगे कह रहा है कि रिक्त स्थानों में उपयुक्त प्रतीक, ठीक, रिक्त स्थानों में उपयुक्त प्रतीक बिलोंग्स टू एलिमेंट है, इसे इंग्लिश में बोलेंगे बिलोंग्स टू, ठीक, एलिमेंट है, hindi में एलिमेंट है, तथा not belongs to element नहीं है को भरिए। क्या करना है, करें कि मान लीजिए आपको एक समुच्चय ये दिया हुआ है, अब इस इस समुच्चय को मान करके रिक्त स्थानों में जो ये दोनों प्रतीक दिया है, पहला प्रतीक आपका ये हो जाएगा इसको, और दूसरा प्रतीक आपको इसको क्या करना है, भरना है। जो रिक्त स्थान नीचे जो हम प्रश्न देंगे उसमें इन दोनों को हमें क्या करना है, भरना है। इसको मान करके ये इस समुच्चय को लेकर के, ठीक, इस समुच्चय ही आपका क्या होगा, मेन जड़ होगा, ठीक है, और इसी को मान करके हमें इन दोनों को क्या करना है, फिलअप करना है। पहला क्वेश्चन जैसे हम लोग अपने मन से ही ले लेते हैं, ठीक है, जैसे हमने ले लिया पहला इसका, मान लीजिए कि चार डॉट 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 ए, कहने का मतलब ये क्या है कि ये जो हमने जब बेसिक जो पहले जो वीडियो हमने अपलोड किया है उसमें हमने इसके बारे में अच्छी ढंग से बताया है, उस वीडियो को आप देख देख लीजिएगा या अन्यथा यहाँ पे समझिए। इस कहने का मतलब क्या है कि ये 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 क्या है, इस समुच्चय है, ये क्या है, समुच्चय है, यानी समुच्चय ए में जो संख्या चार है वह है या नहीं। यानी दूसरे शब्दों में अगर हम बोलें तो कह सकते हैं कि समुच्चय यानी एलिमेंट सॉरी समुच्चय ए जो है इसका एलिमेंट चार है या नहीं, यही हमें केवल बताना है। यानी समुच्चय ए का set ए का चार जो होगा वह एलिमेंट होगा या नहीं होगा। जैसे मान के चलिए, देखिए इसमें ये क्या है, समझिए, ये आपका समुच्चय को समुच्चय का संकेत है, और ये आपका क्या है, जो ये one two three four five six दिख रहा है, ये एलिमेंट है, यही क्या है आपका अवयव है, क्या है, अवयव है, ठीक। hindi में इसे अवयव बोलेंगे, इंग्लिश में एलिमेंट बोलेंगे। तो ये जो अगर होगा, जैसे ये समुच्चय ए का चार अगर अवयव होगा, समुच्चय ए का अगर चार अवयव है तो हम लोग लिखेंगे कि फोर जो है बिलोंग्स टू ए, यानी चार जो है वह एलिमेंट है किसका, समुच्चय ए का। फोर एलिमेंट है समुच्चय ए का, यानी फोर बिलोंग्स टू ए। कैसे पढ़ेंगे, फोर बिलोंग्स टू ए ऐसे पढ़ेंगे, ठीक। आगे देखिए सेकेंड क्वेश्चन, जैसे हम अपने मन से ही लेते हैं, जितना भी एक्सरसाइज में third number second number question में जितना भी क्वेश्चन आपको दिया है वो सब आपको अपने मन से करना है, ठीक है। हम यहाँ पे अपने मन से बता रहे हैं, ठीक। सेकेंड क्या हो जाएगा, जैसे हम मान लेते हैं कि आठ डॉट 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 ए, हमें बताना है कि समुच्चय ए का आठ अवयव है कि नहीं है। तो समुच्चय ए में चलते हैं, ए में देखेंगे, अब ए ये हमारा समुच्चय है, अब इसमें ढूंढते हैं एलिमेंट में चलते हैं, ये आपका क्या है, एलिमेंट है जो मझले कोष्ठ के अंदर बंद होता है, ये हमारा एलिमेंट है। अब इसमें हम ढूंढते हैं कि आठ है कि नहीं, वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, सिक्स है, एट तो दिख ही नहीं रहा है। तो जब अवयव होता है, जब अवयव इसमें शामिल था तो हमने इस प्रतीक का प्रयोग किया, और जब शामिल नहीं होगा तो हम इस प्रतीक का प्रयोग करेंगे, इसे हम लोग नॉन बिलोंग्स टू कहेंगे। तो eight non belongs to A या not belongs to ए, आठ जो है आठ जो है एलिमेंट नहीं है ए का, ठीक, ऐसे भी आप hindi में बोल सकते हैं। एक और ले लेते हैं और आगे बढ़ते हैं, थर्ड नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। जैसे हम ले लेते हैं zero dot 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 A, क्या ए का समुच्चय जी ए का अवयव जीरो है? यानी ऐसे बोलिए कि समुच्चय ए में ये जो अवयव जीरो है वो शामिल है नहीं है, तो ये not belongs to ए, यानी zero not belongs to A, ऐसे हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये बिलोंग्स टू और not belongs to का प्रयोग समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब हम लोग बढ़ेंगे तो थर्ड नंबर क्वेश्चन की ओर। इसका जितना भी क्वेश्चन होगा वो आपका एच डब्ल्यू में होगा। सेकेंड नंबर का जितना भी क्वेश्चन होगा वो आप खुद ही बना लीजिएगा, स्वयं बना लीजिएगा। थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, ध्यान दीजिएगा। चलिए थर्ड नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या रहा है, निम्नलिखित समुच्चय को रोस्टर रूप में लिखना है। समुच्चय कुछ दिया है और उसे हमें किस रूप में लिखना है, रोस्टर रूप में लिखना है, ठीक है। चलिए सबसे पहले इसको इरेज कर लेते हैं। समुच्चय को किस में लिखना है, रोस्टर रूप में, रूप में, ठीक है। समुच्चय को किस में लिखना है, रोस्टर रूप में लिखना है, समझिएगा। समुच्चय को आपको रोस्टर रूप में लिखना है, यानी समुच्चय आपको किस में दिया है, समुच्चय दो ही प्रकार का होगा, या तो आपका समुच्चय निर्माण विधि में होगा या तो रोस्टर रूप में होगा। अगर समुच्चय निर्माण रूप में है तो आपको कहेगा कि रोस्टर रूप में चेंज कीजिए, अगर रोस्टर रूप में है तो कहेगा कि समुच्चय निर्माण रूप में बदलिए। तो रोस्ट यानी कि जाहिर सी बात है कि आपको समुच्चय निर्माण रूप में दिया है और इसे हमें रोस्टर रूप में चेंज करना है, ठीक है। तो रोस्टर रूप में क्या होता है, रोस्टर विधि क्या होता है, समुच्चय की एक दो विधियां होती है, समुच्चय के निरूपण की दो विधियां होती है, जिसकी जिसकी बात जिसका बात हम लोगों ने पिछले वीडियो में किया है। जो वीडियो हम जो हम वीडियो हम लोग पहले डाल चुके हैं, उस वीडियो में हमने इसकी ये रोस्टर विधि और समुच्चय निर्माण विधि के बारे में बात किया था और वहां पे हम बताए थे कि रोस्टर रूप क्या होता है, यानी कि रोस्टर विधि क्या होता है। रोस्टर विधि के रूप को ही हम लोग रोस्टर रूप कहेंगे और समुच्चय निर्माण विधि के रूप को ही हम लोग समुच्चय समुच्चय निर्माण रूप कहेंगे, ठीक है। तो समझिए हमें पहला क्वेश्चन क्या कर रहा है, तो वहां से जाकर के आप समझ लीजिएगा कि रोस्टर विधि किसे कहते हैं, ठीक है। स्टार्ट करते हैं हम पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है समझिए, कह रहा है कि A is equal to x such that x, ठीक, एक पूर्णांक है और माइनस थ्री इसको पढ़ेंगे कैसे। ये आपका जो दिया हुआ है यह किस रूप में दिया है, समुच्चय निर्माण रूप में दिया है। चेंज किस में करना है, रोस्टर रूप में चेंज करना है। समझिए कैसे चेंज करेंगे। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक समुच्चय है ए और कह रहा है कि x such that x एक पूर्णांक है, क्या है, एक पूर्णांक है, और माइनस x जो है, x जो है आपका वो जो है माइनस तीन से बड़ा है और सात से छोटा है, ठीक। X is greater than minus three is less than is less than seven, ठीक। ये हमें बताना है, ये ना है बिल्कुल। अब देखिए ये हमें बताना है तो कैसे इसको रोस्टर रूप में चेंज करेंगे। रोस्टर रूप में क्या किया जाता है, सबसे पहले समझिए कि पूर्णांक आपको पता होना चाहिए कि पूर्णांक क्या होता है, ठीक है। तो ये आप कमेंट में बताइएगा कि पूर्णांक संख्या किसे कहते हैं, ठीक है। क्या एच डब्ल्यू में ये भी आपका हो जाएगा, पूर्णांक संख्या एच डब्ल्यू में आपका हो जाएगा। ये बताइएगा कि ये क्या होता है पूर्णांक संख्या, ठीक है, हम नहीं जानते, बता दीजिएगा। अब देखिए इसको हमें चेंज करना है रोस्टर रूप में, कैसे लिखेंगे, एक पूर्णांक संख्या है और वो संख्या क्या है, x क्या है आपको, वह जो संख्या है उसके अवयव को, समुच्चय के अवयव को बता रहा है, और वो जो संख्या है वो माइनस तीन से छोटा है और सात सॉरी माइनस तीन से बड़ा है और सात से छोटा है, ठीक है, माइनस तीन से बड़ा है तो minus two minus one zero one two three four five six, ये हमने इसको रोस्टर रूप में लिख दिया। क्या किया समझिए, x such that x कह रहा था कि एक पूर्णांक है, ये हमारा क्या हो जाएगा, एक पूर्णांक संख्या, ये सभी जो है अवयव, और कह रहा है कि x जो होगा वह माइनस तीन से बड़ा होगा, तो माइनस टू माइनस तीन से बड़ा है, माइनस एक बड़ा है, जीरो बड़ा है, one two three four five six, ये सभी माइनस थ्री से बड़े हैं, लेकिन कह रहे कि सात से छोटा होना चाहिए, तो ये देखिए छह जो है सात से छोटा है, पांच सात से छोटा है, चार सात से छोटा है, तीन सात से छोटा है, दो सात से छोटा है, एक सात से छोटा है, जीरो और माइनस टू और माइनस थ्री ये सभी सात से छोटे हैं। तो ये हमने इसकी विधि, इसके गुण को देखते हुए हमने इसको क्या लिख दिया, रोस्टर रूप में लिख दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, कह क्या रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि बी एक समुच्चय दिया हुआ है और कह रहा है कि x such that x एक संख्या छह से कम एक प्राकृतिक संख्या है, x such that x संख्या छह से कम क्या है, एक प्राकृतिक संख्या है, छह से कम एक प्राकृतिक संख्या है, ये समुच्चय कह रहा है, और इसे हमें रोस्टर विधि में चेंज करना है। ये दिया किसमें है, तो समुच्चय निर्माण रूप में दिया है। इसको कैसे लिखेंगे, क्या कह रहा है, इसके गुणधर्म को सबसे पहले समझिए। कह रहे कि छह से कम एक प्राकृतिक संख्या, एक्स सच that x संख्या छह से कम क्या है, एक प्राकृतिक संख्या, तो छह से कम प्राकृतिक संख्या को लिख देंगे तो हमारा आंसर हो जाएगा। तो छह से कम One two three four five six, sorry छः से कम कर रहा है तो ये छः नहीं होगा, तो ये हमारा हो गया रोस्टर रूप में ये, ठीक है। Next question third number question हम लोग देखते हैं। थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान दीजिएगा। कह रहे कि c is equal to x such that x दो अंकों की ऐसी प्राकृत संख्या है, दो अंकों की ऐसी प्राकृत संख्या है जो अंक जिसके अंकों का योग आठ है, जिसके अंकों का योग कितना है, आठ है, और मझले कोष्ठ के अंदर बंद कर देंगे। कह रहा है कि समुच्चय एक दिया है, कह रहा है कि x और डेट x दो अंकों की ऐसी संख्या है, दो अंकों की संख्या है जिनके अंकों का अगर जोड़ें तो वो उनका योग जो होगा वो आठ आना चाहिए, ठीक है। तो इसको हम रोस्टर रूप में कैसे चेंज करेंगे, तो समझिए c is equal to, ठीक, समुच्चय को निरूपित करने के लिए अंग्रेजी वर्णमाला के कैपिटल लेटर को यूज किया जाता है। जैसे यहाँ पे सभी जगह देखेंगे ये समुच्चय को क्या कर रहा है, सूचित कर रहा है, संकेत है, ठीक। अब देखिए करें कि दो अंकों की संख्या है, तो दो अंकों की कैसी संख्या है जिनको अंक जिनके अंकों को जोड़े तो आठ आना चाहिए। तो दो अंकों की संख्या दस है, दस को जोड़ेंगे दोनों अंकों आठ आठ, आठ नहीं आएगा। दस के बाद आगे बढ़ेंगे तो सत्रह एक ऐसा संख्या मिलेगा जिनके अंकों को जोड़े सात और एक आठ हो जाएगा, और इसके अंकों को जोड़े तो आठ आ गया, और ये दो अंकों की संख्या भी है, तो ये हमारा पहला अंक सत्रह हो जाएगा। इसके आगे जो भी जाएंगे सोलह, पंद्रह, चौदह, तेरह, बारह, ग्यारह, दस, ये सभी दो दो अंकों की तो संख्या है लेकिन अंकों का योग उनका आठ नहीं होगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे तो आपका क्या आ जाएगा, सत्रह के बाद आपका क्या हो जाएगा, छब्बीस। छब्बीस आपका दो अंकों की ऐसी संख्या है जिनके अंकों का योग आठ हो जाएगा, लेकिन इसके पहले जो भी संख्या आएंगी जैसे पच्चीस, चौबीस, ये सभी, ये आपका जो होगा इसके पीछे जो भी संख्या आएंगी वह उनके अंकों का योग आठ नहीं होगा। छब्बीस के बाद आपका हो जाएगा पैंतीस। पैंतीस के पहले जो भी संख्या आएंगी, पैंतीस के पीछे जो भी संख्या आएंगी जैसे चौंतीस, तैंतीस, बत्तीस, इन सभी के अंकों का योग आठ नहीं होगा, लेकिन वो दो अंकों की संख्या है। तो हमें इन दोनों जो गुण है फॉलो करना है। पैंतीस के बाद आपका क्या हो जाएगा, चौवालीस, अंकों का योग आठ है, इसके पीछे जो भी आएगा उनके अंकों का योग आठ नहीं होगा तो वो हमारा नहीं लिखेंगे। उसके बाद हो जाएगा तिरपन, उसके बाद हो जाएगा बासठ, उसके बाद हो जाएगा इकहत्तर और उसके बाद हो जाएगा अस्सी। ये दो अंकों की ऐसी संख्या जिनके अंकों का योग क्या है, आठ है, उन्हीं संख्याओं को हमने क्या कर दिया, लिख दिया घर बढ़ते क्रम में, ठीक है। तो ये हमारा समुच्चय हो जाएगा, ठीक। रोस्टर रूप में हमने इसको चेंज कर दिया। फोर्थ नंबर क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं यहीं पे।
क्या दिया है, d is equal to x such that x, इसे इस सच that को, ये जो दो ऐसे दिख रहा है इसे हम लोग पढ़ते हैं सच that. क्या पढ़ते हैं, सच that, ठीक। और इसे hindi में हम लोग कोलन भी कहते हैं। क्या कहते हैं, कोलन, ठीक, कोलन कहते हैं, ठीक, समझ गए। अब देखिए x सच that x, ठीक है, क्या आगे क्या करें, एक अभाज्य संख्या है। क्या है, एक अभाज्य संख्या है, ठीक, एक अभाज्य संख्या जो संख्या साठ का भाजक है। एक्स सच that x अभाज्य संख्या होगा है जो संख्या साठ का क्या है, भाजक है। इसी को हमें किसमें चेंज करना है, रोस्टर रूप में चेंज करना है। तो अभाज्य संख्या है, ये भी आप कमेंट में करके बताइएगा पूर्णांक संख्या, और ये बताइएगा कि अभाज्य संख्या किस किसे कहते हैं। ये संख्या जो है ना, संख्या में ये सभी मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये जो पूर्णांक संख्या, अभाज्य संख्या, और भी संख्याएं होती है, आएगा तो आगे हम आपको बताएंगे। ये अभाज्य संख्या जो सं, जो क्या है, संख्या साठ का क्या है, भाजक होना चाहिए। अभाज्य संख्या होना चाहिए, अभाज्य संख्या है लेकिन साठ का भाजक भी है, दोनों गुण को हमें फॉलो करना है। तो डी अभाज्य संख्या दो और तीन, ये संख्या साठ का क्या हो जाएगा, भाजक हो जाएगा। एक और भाजक हो जाएगा पांच, जो अभाज्य संख्या है लेकिन संख्या साठ का भी क्या है, भाजक है। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा रोस्टर रूप में, ठीक। इसी को हम लोग विशिष्ट गुणधर्म को देखिए, ये जो है रोस्टर रूप में हमने लिखा है, इसी रोस्टर रूप को विशिष्ट गुणधर्म को दे करके कि दो तीन पाँच क्या है, एक अभाज्य संख्या दिख रहा है और यह साठ का भाजक है, इसी को hindi में लिख देंगे तो हमारा समुच्चय निर्माण रूप में चेंज हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन होगा इसी पे आधारित होगा, रोस्टर रूप में दिया होगा, समुच्चय निर्माण रूप में चेंज करना होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा इसी पर होगा। चलिए दो और क्वेश्चन बचा है, क्वेश्चन नंबर तीन का, ठीक है, उसको भी हल कर लेते हैं। समुच्चय को इसको हमने क्या इरेज किया, रोस्टर रूप में, किसमें, रोस्टर रूप में। कौन सा क्वेश्चन है, पांच नंबर क्वेश्चन है। क्या कर रहे हैं इसको समझते हैं। कह कि ट्राइगोनोमेट्री शब्द के सभी अक्षरों का समुच्चय, ट्राइगोनोमेट्री शब्द के सभी अक्षरों का समुच्चय, ठीक, ट्राइगोनोमेट्री शब्द के सभी अक्षरों का समुच्चय, ठीक है, ये हमसे पूछ रहा है ट्राइगोनोमेट्री शब्द के सभी अक्षरों का हमें क्या करना है, समुच्चय बनाना है। वो कि वो भी हमें किस में, रोस्टर रूप में लिखना है, ठीक है। चलिए आंसर क्या होगा, हम लोग इसको कुछ मान लेते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि समुच्चय को निरूपित करने के लिए अंग्रेजी वर्णमाला का कैपिटल लेटर का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पे वो सभी चीज़ों का प्रयोग नहीं किया है, हम लोग प्रयोग कर लेते हैं। सी डी तक हो चुका है, हम ई ले लेते हैं, ठीक है। डी तक हम लोगों ने इस तीन नंबर क्वेश्चन में डी तक हमने समुच्चय को देखा, ई देखते हैं, ई हमने मान लिया, ठीक है। कुछ भी मान सकते हैं, अंग्रेजी वर्णमाला का कोई भी कैपिटल लेटर ले सकते हैं। ई के जगह पर आप एफ जी या जेड वाई कुछ भी ले सकते हैं, ठीक है। तो हमने ई ले लिया। अब ट्राइगोनोमेट्री शब्द के सभी अक्षरों का हमें समुच्चय बनाना है, किस रूप में लिखना है, रोस्टर रूप में लिखना है। रोस्टर रूप में लिखते वक्त ध्यान में एक बात याद रखना चाहिए कि जब हम लोग किसी भी समुच्चय निर्माण रूप को रोस्टर रूप में चेंज करें या रोस्टर रूप में लिखें तो एक बात जो मेनली कॉमन होना चाहिए कि उसके अवयव को हम दोबारा न लिख, नहीं लिखें। जैसे हमने लिख दिया एक दो तीन, ये हमने लिख दिया और पुनः एक लिखा तो ये हमारा गलत हो जाएगा क्योंकि एक तो पहले से ही है, दोबारा इसको हम लोग दोहराते नहीं है। यानी कि समुच्चय के रोस्टर विधि में लिखते वक्त समुच्चय के अवयव को दोबारा नहीं लिखा जाता है, ठीक है, ये बात आपको याद रखना है। तो यहीं पे ये बात फॉलो होगा। तो हम ले हम लिख लेते हैं कैपिटल टी, उसके बाद आर लिख लेते हैं, उसके बाद आई लिख लेते हैं, उसके बाद जी लिख देते हैं, उसके बाद ओ लिख लेते हैं, उसके बाद एन लिख लेते हैं। अब पुनः ओ आ चुका है तो वही रूल फॉलो होगा जो हमने अभी बताया कि दोबारा नहीं लिखा जाता है तो ओ नहीं लिखेंगे, छोड़ देंगे। उसके बाद एम लिख लेंगे, उसके बाद ई लिखेंगे, ई कहीं नहीं है तो ए लिख लेंगे, ई नहीं लिखा है, टी लिखा चुका है, आर लिखा चुका है और वाई हो जाएगा। तो ये हमारा हो जाएगा ट्राइगोनोमेट्री शब्द का रोस्टर रूप में, ठीक। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं लोग छह नंबर क्वेश्चन जो कि अंतिम क्वेश्चन है थर्ड नंबर क्वेश्चन का। करें कि F is equal to better शब्द के सभी अक्षरों का समुच्चय। बेटर यही ना, बेटर शब्द के सभी अक्षरों या अक्षरों का समुच्चय, ठीक। ये बेटर शब्द के अक्षरों का समुच्चय बनाना है तो एफ ले लिया संकेत इसका। अब बेटर शब्द के बनाना वही रूल हम लोग फॉलो करेंगे, मझला कोष्ठ बंद, ये हमारा हो गया, ठीक। यहाँ से हमारा थर्ड नंबर क्वेश्चन भी क्लियर होता है। अब हम लोग पढ़ेंगे लोग फोर्थ नंबर क्वेश्चन पे चलेंगे लोग, ठीक है।